पाठ एक, वर्ण - विचारः। हम अपने विचार या भावों को प्रकट करने के लिए भाषा का प्रयोग करते हैं। आपस में बोलकर बातचीत करते हैं। वाक्य शब्दों से बनते हैं, शब्द वर्णों को जोड़कर बनते हैं। पिछली कक्षाओं में आपने ये प्रक्रिया जान ली है। एक बार फिर से देखें। वर्ण, स्वर, स्वतंत्र रूप से उच्चारित होने वाले वर्ण। अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, री, रि, री, ल, री, ए, ऐ, ओ, औ। व्यंजन, स्वरों की सहायता से उच्चारित होने वाले वर्ण। क वर्ग, क, ख, ग, घ, ङ। च वर्ग, च, छ, ज, झ, ञ। ट वर्ग, ट, ठ, ड, ढ, ण। त वर्ग, त, थ, द, ध, न। प वर्ग, प, फ, ब, भ, म। ये सभी हैं स्पर्श व्यंजन। अंतःस्थ य, र, ल, व। ऊष्म श, श, स, ह। स्वर। स्वर तीन प्रकार के होते हैं। स्वर, ह्रस्व। इनके उच्चारण में एक मात्रा का समय लगता है। अ, इ, उ, रि और ल, री। पांच। दीर्घ। इनके उच्चारण में दो मात्रा का समय लगता है। आ, ई, उ, ऋ, ए, ऐ, ओ तथा औ। आठ। प्लुत। इनके उच्चारण में तीन मात्रा का समय लगता है। इनका प्रायः पुकारते समय प्रयोग करते हैं। ओम। ओ के बाद तीन का अंक लगाते हैं। प्लुत स्वरों का अधिकाधिक प्रयोग वैदिक मंत्रों में होता है। व्यंजन। व्यंजन भी तीन प्रकार के होते हैं। व्यंजन स्पर्श। क से म तक पांचों वर्ग इन वर्णों के उच्चारण करते समय जीवा मुख के स्थानों को स्पर्श करती है। अंतःस्थ य, र, ल, व ये क्रमशः इ, रि, ल, री, उ के समीप के व्यंजन प्रतीत होते हैं। ऊष्म श, श, स, ह इनके उच्चारण में मुख से ऊष्म हवा निकलती है। संयुक्त वर्ण। दो व्यंजनों के मेल से बनने वाले वर्ण संयुक्ताक्षर या संयुक्त वर्ण कहलाते हैं। क्ष, क जमा श, कक्षा, क्षमा। त्र, त जमा र, पत्र, सर्वत्र। ज्ञ, ज जमा य, ज्ञान, विज्ञ। द्य, द जमा य, अद्य, पद्य। श्र, श जमा र, श्रम, आश्रम। ध, द जमा ध, सिद्ध, युद्ध।
अयोगवाह, स्वर के बाद अनुस्वार और विसर्ग भी संस्कृत में प्रयुक्त होते हैं। इन्हें अयोगवाह कहते हैं। वस्तुतः अयोगवाहों की संख्या चार है, किंतु उनमें से अनुस्वार और विसर्ग अधिकांशतः प्रयोग किए जाते हैं। अनुस्वार किसी भी स्वर के बाद आने वाले न अथवा म का अनुस्वार हो जाता है, जैसे अंश, संस्कृत। विसर्ग किसी स्वर के बाद विसर्ग का प्रयोग होता है। इसका उच्चारण पृथक रूप से होता है। प्रायः र और स के स्थान पर लगता है, जैसे प्रातः रामः। विशेष जिह्वामूलीय और उपध्मानीय भी अयोगवाह होते हैं, पर इनका प्रयोग अधिकाधिक वैदिक मंत्रों में होता है। मात्रा स्वरों का व्यंजनों के साथ मात्रा के रूप में प्रयोग होता है, जब वे व्यंजनों से जुड़ते हैं। स्वरों का मात्रा के रूप में प्रयोग। अ कोई मात्रा नहीं, क जमा अ क। आ आ की मात्रा, क जमा आ की मात्रा का। ई ई की मात्रा, क जमा ई की मात्रा की। ई ई की मात्रा, क जमा ई की मात्रा की। उ उ की मात्रा, क जमा उ की मात्रा कु। उ उ की मात्रा, क जमा उ की मात्रा कु। री री की मात्रा, क जमा री की मात्रा क्री। री री की मात्रा, क जमा री की मात्रा क्रीरी। री री क जमा री क्री। ए ए की मात्रा, क जमा ए की मात्रा के। आई आई की मात्रा, क जमा आई की मात्रा कै। ओ ओ की मात्रा, क जमा ओ की मात्रा को। औ औ की मात्रा, क जमा औ की मात्रा कौ। वर्ण संयोजन। स्वर व्यंजन वर्णों को जोड़कर शब्द बनते हैं। वर्णों को परस्पर जोड़कर शब्द बनाने की प्रक्रिया वर्ण संयोजन कहलाती है। उदाहरणम र जमा आ जमा म जमा अह रामः। क जमा री जमा प जमा आ कृपा। वर्ण विन्यास किसी भी पद के प्रत्येक वर्ण को पृथक पृथक करना ही वर्ण विच्छेद या वर्ण विन्यास कहलाता है। उदाहरणम बालकः ब जमा आ जमा ल जमा अ जमा क जमा अह। श्रद्धा श जमा र जमा अ जमा द जमा ध जमा आ।
क्षमा क जमा श जमा अ जमा म जमा आ। सर्वत्र स जमा अ जमा र जमा व जमा अ जमा त जमा र जमा अ। ध्यातव्यम, भाषा की सबसे छोटी इकाई वर्ण है। स्वरों की संख्या तेरह तथा व्यंजनों की संख्या तैतीस है। ऋ स्वर का दीर्घ भेद नहीं होता है। ए, ओ, ऐ, औ स्वरों का ह्रस्व भेद नहीं होता है। अयोगवाह चार हैं। एक अनुस्वार, दो विसर्ग, तीन जीवामूल्य, चार उपधमानीय।